हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे इस वीडियो के अंदर GLOBAL SURFACES IPO के डे टू सब्सक्रिप्शन के बारे में। दूसरा दिन कैसा रहा, कितना पैसा निकल कर आया, रिटेल कैटेगरी कितना भरा है और क्या करना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए, सारे आपके क्वेश्चंस के आंसर इस वीडियो में मिलेंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर आप देखिएगा। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा। So friends, global surfaces global surfaces IPO का आज सेकंड डे कंप्लीट हो चुका है। अब ये इशू का सिर्फ एक दिन बचा है, फिफ्टींथ ऑफ मार्च, यानी ये जो इशू है वो कल क्लोज हो जाएगा। 133 से 140 रुपीज़ का दोस्तों इसने प्राइस बैंड रखा है, तो एक सौ चालीस रुपये का आपको एक शेयर मिलेगा। दस रुपये की दोस्तों इसकी फेस वैल्यू है। 154.98 करोड़ का ये पूरा इशू है और 154.98 में से कुछ पोर्शन एंकर इन्वेस्टर्स को दे दिया और फिर बचता है कुल मिला के 108 करोड़ के आसपास। ये बात ध्यान रखिएगा। पूरा का पूरा ये 154.98 करोड़ की बिड नहीं हो रही है, अब 108 करोड़ के आसपास के शेयर्स की बिड हो रही है, बिकॉज कुछ पोर्शन एंकर इन्वेस्टर्स को दे अलॉट कर दिया गया है और बाकी का पोर्शन रखा गया है। ये दोस्तों जो शेयर है वो आपको बीएसई और एनएसई दोनों पर लिस्ट होते हुए नजर आएंगे और कुल मिला के आपको एक लॉट के अंदर 100 शेयर्स मिलने वाले हैं। देखिए जो पहला दिन निकला था इस IPO का वो हम कह सकते हैं कि बहुत खास नहीं था, बिकॉज आप पहले दिन देख ले सक-, देख सकते हैं कि साफ-साफ पैसा कुछ इतना खास निकल के नहीं आया। QIB portion, HNI portion चलिए समझ सकते हैं, बिकॉज QIBs और HNIs हमेशा लास्ट डे लगाते हैं, इनका पैसा जो है वो मोस्टली फ्रेंड्स लास्ट डे आता है, इसलिए फर्स्ट सेकंड डे ज़्यादा QIB, HNI activity आपको IPOs के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। लास्ट डे ये पूरी, पूरी प्रॉपर एक्टिविटी होती है, या तो सबसे ज़्यादा फिगर जो है वो ये QIB और HNI की कैटेगरी से आता है, लेकिन हमेशा कब आता है, आखिरी दिन। पहले दो दिन के अंदर पैसा जो है वो इतना खास लगता नहीं है। लेकिन जो रिटेल पोर्शन था वो कुल मिला के 62% सब्सक्राइब हुआ था on the first day. 62% subscribe होना डेफिनेटली दिखा रहा था कि subscription is quite low, subscription काफ़ी लो निकल के आ रहा है और इसका डेफिनेटली किसी ने सोचा नहीं था, इतना लो एक्सपेक्टेशंस नहीं किया था कि इतना लो एक्सपेक्ट करके इतना ज़्यादा कम सब्सक्रिप्शन निकल के आएगा ऑन द फर्स्ट डे। लेकिन दोस्तों दो से तीन चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि अगर आप इस IPO के अंदर लगाना चाहते हैं या फिर नहीं लगाना चाहते। करंट मार्केट सिनेरियो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। करंट मार्केट सिनेरियो कुछ इस प्रकार से कहता है कि मार्केट्स बहुत ज़्यादा पेन में है और लगातार डाउन जा रहे हैं, तो इसीलिए दोस्तों डाउन जाने के कारण इसका जो इफेक्ट है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, ग्रे मार्केट के ऊपर, थर्ड सब्जेक्ट टू रेट्स के ऊपर। तो दोस्तों जब भी ग्रे मार्केट डाउन रहती है और दूसरी बात मार्केट्स डाउन रहते हैं, तो डेफिनेटली वो मेंटालिटी है कि IPO के अंदर पैसा बनना बहुत मुश्किल है। आज के एग्जांपल ले लेते हैं। आज दोस्तों डिवगी टॉप ट्रांसफर लिस्ट हुआ, देखिए, लिस्ट होने पे 620 पे लिस्ट हुआ, पाँच सौ नब्बे रुपये का प्राइस बैंड था उस इशू का। लिस्ट ज़रूर हो गया दोस्तों तीस रुपये ऊपर, बट ये है कि डेफिनेटली उस लेवल पे टिक नहीं पाता है। ज़रूर बंद होते होते तब भी IPO ने रिकवरी कर दी थी और रिकवरी करके स्टॉक जो है वो ऊपर बंद हो गया। बट ये बात ज़रूर है कि दोस्तों हाल ही में मेन एंड IPOs के अंदर जो रिस्क है ना, ये बात आपको समझना पड़ेगा, वो बहुत ज़्यादा लिमिटेड नहीं है। रिस्क डेफिनेटली आपको लेना पड़ेगा और इसीलिए कभी कोई हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता कि पैसा आपको डेफिनेटली बन जाएगा कि नहीं बनेगा। बहुत मुश्किल से दोस्तों ऐसे मेन लाइन के अंदर पैसा बन रहा है। एस एम ई में तब, तब भी पैसा बन जाता है, बट मेन एंड इश्यूज के अंदर पैसा बनना बहुत मुश्किल है, इसीलिए सब्सक्रिप्शन निकल के आ भी नहीं रहा है। लेकिन आज कितना है दोस्तों, आज क्यू आई बीज की तरफ से जो पैसा है वो करीबन 0.04 टाइम निकल के आया है। जी हाँ, 0.04 टाइम दोस्तों क्यू आई बी पोर्शन जो है वो आज बढ़ता हुआ नजर आया है। तो कह सकते हैं क्यू आई बीज के द्वारा तब भी ठीक ठाक पैसा हाँ तो अभी तक नहीं लगा है, बट तब भी मैं ये कह सकता हूँ कि कम से कम 0.04 तो हुआ। ये मान के चलिए कल पैसा लगाएंगे, कल पता चल जाएगा आपको कि क्यू आई बी कितना ज़्यादा इंटरेस्टेड है इस इशू के अंदर। एच एन आई पोर्शन दोस्तों कुल मिला के 1.65 टाइम सब्सक्राइब कर चुके हैं। जी हाँ, एच एन आई कैटेगरी तब भी ठीक सब्सक्राइब हो गई है 1.65 टाइम्स के आसपास। मोस्टली इनका पैसा भी कल ही आएगा। लेकिन इनमें जो दो कैटेगरी है, बिग एच एन आई और small H N I. Small H N I हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव दिख रहे हैं रेदर देन कि small H N I. Big H N I के द्वारा डेफिनेटली कितना पैसा निकल के आया है, zero point nine nine. Zero point nine nine निकल के आया है बिग एच एन आई की तरफ से, लेकिन स्मॉल एच एन आई की तरफ से 2.97 टाइम दोस्तों जो पैसा है वो निकल के आया है। तो वो हम कह सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया है, बिकॉज ऑलमोस्ट 3 टाइम्स के करीबन इशू को सब्सक्राइब कर दिया गया है by small H N I. Retail portion की बात करते हैं तो रिटेल पोर्शन दोस्तों करीबन 1.45 टाइम, जी हाँ 1.45 टाइम रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हो गया है अभी तक। तो डेफिनेटली कह सकते हैं कि रिटेल पोर्शन तब भी ठीक ठाक सब्सक्राइब हो चुका है। 1.45 टाइम्स के आसपास का पैसा जो है वो रिटेल कैटेगरी ने लगा दिया है, बट अभी भी इसको ज़्यादा खास नहीं कहेंगे, लो ही सब्सक्रिप्शन कहेंगे। बिकॉज सब्सक्रिप्शन लो मैं क्यों कह रहा हूँ, बिकॉज कोई बड़ा इशू नहीं है। ग्रे मार्केट बढ़िया होने के बावजूद भी लोग पैसा लगाने को तैयार नहीं है। रीज़न डेफिनेटली आपके सामने है कि मार्केट्स के अंदर जिस प्रकार की गिरावट है वो एक सबसे बड़ा अट्रैक्शन खींच रही है। कुल मिला के दोस्तों सबसे बड़ी बात क्या है कि इशू जो है वो फुल्ली सब्सक्राइब हो चुका है। 1.09 टाइम्स आपको सब्सक्रिप्शन आता हुआ नजर आया है इस इशू के अंदर। तो पैसा तो डेफिनेटली बहुत खास तो निकल के नहीं आया, बट तब भी निकल के आ चुका है। 1.09 टाइम्स ये इशू अभी तक सब्सक्राइब होता हुआ देखने को मिल गया है। अच्छी बात यही कि फुल्ली सब्सक्रिप्शन निकल के आ गया है। कल आखिरी दिन रहेगा तो डेफिनेटली देखना होगा कि कितना पैसा निकल के आएगा। अब मेरा ओपिनियन क्या है, देखिए मेरा अगेन ये सिर्फ मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई एडवाइस नहीं है। मुझे लगता है कि इस इशू के अंदर अगर जो भी लगाना चाहता है वो डेफिनेटली थोड़ा सा रिस्क तो आपको लेना पड़ेगा। ये ऐसा नहीं कि रिस्क फ्री IPO नहीं है जहाँ पे 100% अगर मिल गया तो पैसा बनेगा ही बनेगा। रिस्क फ्री नहीं है, आपको रिस्क थोड़ा सा लेना पड़ेगा। बट ये है कि chances of making money is definitely higher than chances of not making money, ये आप समझिए। यहाँ पर पैसा बन सकता है, इसके चांसेस जो है, जो पॉसिबिलिटी है वो 60% है।
ना बन जाए पैसा उसके चालीस परसेंट है। अब वो है कि अगर आप सिक्सटी फोर्टी परसेंट का रिस्क ले सकते तो ले लीजिए। अब ये ज़रूर नहीं है कि देखिए ये सिक्सटी परसेंट वापस से फोर्टी परसेंट नहीं हो सकता या फिर ये फोर्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट की तरफ नहीं आ सकता, यानी ना बने। बट ये है कि देखिए कंपनी बुरी नहीं है, क्योंकि कंपनी जो प्राइस बैंड लेके आई है तब भी ठीक है। और आई थिंक कंपनी को जो यहाँ पर प्रोजेक्ट्स भी मिलते हैं वो डेफिनेटली ज़्यादातर गवर्नमेंट्स की तरफ से भी आते हैं। बट ठीक है, ओवरऑल कोई दिक्कत वाली बात मुझे नज़र नहीं आ रही है, तो बिल्कुल यहाँ पर आप चाहे तो लॉन्गर टर्म के लिए भी पैसा लगा सकते हैं। लॉन्गर भी नहीं तो मीडियम टू लॉन्गर टर्म के लिए पैसा लगाया जा सकता है। अब अगर बात करें दोस्तों इसकी ग्रे मार्केट के ऊपर, तो ग्लोबल सर्फेसेस की जो करंट ग्रे मार्केट है वो पंद्रह रुपये। अब देखिए ग्रे मार्केट कितना नीचे आ चुका है, मतलब एक समय पे छब्बीस रुपये थी, फिर तीस हुई थी उससे पहले, उससे लगातार नीचे आती आ रही, छब्बीस हो गई और अब पंद्रह हो गई। अब इस सब्सक्रिप्शन को देखकर कितना निकल के आता है ये अपना आप में क्वेश्चन रहेगा, क्योंकि बाजार के अंदर भी गिरावट देखने को मिली है। अभी ten point seven one percent है, तो अगर दस पॉइंट सात एक परसेंट दिखता है तो मुझे बुरा नहीं नजर आता है। बट ये है कि कितना मेंटेन रहेगा वो कहना अभी मुश्किल है। बट अगेन जैसा मैंने कहा कि आप चाहे तो अप्लाई करके चल सकते हैं, बहुत दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बट अगर कभी नेगेटिव में खुल भी जाए तो आप में ताकत होनी चाहिए उसको होल्ड करने की, ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो उसी हिसाब से लगाइएगा कि मेरे को अभी कभी अगर बाय चांस भी होल्ड करना पड़ जाए तो मैं कर सकता हूँ, ये बात ध्यान रखिएगा। अदरवाइज डेफिनेटली आप चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं, बिकॉज जहाँ रिस्क है वहाँ पे जो रिस्क लेना चाहता है, जिसमें रिस्क कैपेसिटी है, जिसकी जितनी रिस्क कैपेसिटी उसको डेफिनेटली वो पता होना चाहिए, उसके बाद ही किसी IPO के अंदर पैसा लगाना चाहिए। तो इस वीडियो में तो इतना ही था। बाकी IPOs आ तो कभी अभी बहुत सारे रहे, बट ये बात भी ध्यान रखिएगा, हमेशा आपको पिक एंड चूज़ करना है। ऐसा नहीं कि सब IPO के अंदर पैसा लगाना है, जहाँ बहुत मुश्किल से पैसा बनता है और वो डेफिनेटली नज़र आ भी रहा है, क्योंकि इस मार्केट्स के अंदर आपको काफ़ी खोजबीन करनी पड़ती है। खोजबीन करने के लिए मैं ज़रूर आपके साथ, बट चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिएगा ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you friends for watching this video.